Hello everyone, study with us में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज इस वीडियो में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है वेद। ठीक है, इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो वेद हैं वो कितने प्रकार के होते हैं, हर एक वेद में क्या क्या विशेष ऐसी बातें कही गई हैं जिससे कि आज भी जो है इन वेदों का महत्व बना हुआ है। विस्तार से जानेंगे, चलिए शुरू करते हैं। और अगर ऐसी वीडियो आपको पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि जब जब हम ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस डालें तब तब आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम वेद की यहाँ पर बात कर रहे हैं तो वेद का जो शब्द है उसका अर्थ जो होता है वो होता है ज्ञान। ठीक है, लेकिन ये जो शब्द है वो संस्कृत भाषा के शब्द विद से बना है, जिसका अर्थ होता है जानना। ठीक है, ये तो हमने शब्दों को समझा। वेदों को श्रुति भी कहा जाता है। ठीक है, वेदों को श्रुति भी कहा जाता है। श्रुति का मतलब होता है सुनना। क्यों कहा जाता है वेदों को श्रुति? तो आपको पता होना चाहिए कि जो भगवान ब्रह्मा जी थे उन्होंने ऋषि मुनियों को जो बातें बताई थी, जो ज्ञान दिया था, वो ऋषि मुनियों ने सुन करके जो है उन्हें लिखा था। ठीक है, इस कारण वेद जो है श्रुति कहलाते हैं, यानी सुनकर लिखा गया। किसने बोला था? ब्रह्मा जी ने। ठीक है, तो वेदों को श्रुति भी कहा जाता है। वेदों के मूल रचयिता अगर आपसे पूछ लिया जाए, कहीं पे एग्जाम वगैरह में भी पूछ लिया जाता है, तो वेदों के मूल रचयिता जो माने जाते हैं वो माने जाते हैं कृष्ण देव प्यान वेद व्यास। ठीक है, कहा जाता है इन्होंने ही जो है वेद की रचना की है। वेदों की अगर हम बात कर रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए वेदों की कुल संख्या जो है वो है चार। ठीक है, चार वेद हैं और प्रत्येक वेद का एक उपवेद भी है। तो चार वेद यहाँ पर आप देख सकते हैं। पहला है ringved, दूसरा है shamved, तीसरा है यजुर्वेद और चौथा है arthharved. और उपवेद कौन कौन से हैं वो मैं आपको बता देता हूं। पहला है आयुर्वेद, ठीक है, दूसरा है शिल्पवेद या शिल्प आप उसे कह सकते हैं, और तीसरा है गंधर्ववेद और चौथा है धनुर्वेद। ठीक है, तो ये तो हो गए इसके उपवेद। तो चारों उपवेद जो है आपको याद रखना है। अच्छा, इससे कंफ्यूज मत होना, एक होता है वेदांक। ठीक है, वेद और वेदांक जो है अलग है। वेदांकों की अगर बात की जा रही है तो वेदांक जो हैं वो कुल छह हैं। कौन कौन से, तो ये भी मैं आपको बता दूं। पहला है शिल्प, दूसरा है कल्प, ठीक है, और तीसरा है व्याकरण, चौथा है निरुक्त, पांचवा है छंद और जो छठा है वो है ज्योतिष। तो ये वेदांक हैं, इन्हें वेदों से कंफ्यूज मत करना, ठीक है। वेद अलग हैं, उपवेद अलग हैं, वेदांक अलग हैं, उपनिषद अलग है, अरायण अलग है, ठीक है। तो ये सारे ग्रंथ हैं, मैं अलग-अलग इन पे भी जो है एक-एक वीडियो बना दूंगा, ठीक है। चलिए अब एक-एक वेद के बारे में समझते हैं और जानते हैं इसमें ऐसा क्या लिखा है कि आज भी जो है महत्वपूर्ण माने जाते हैं। ringved की अगर हम बात करें तो ringved जो है ये सबसे प्राचीन वेद है। चार वेदों में सबसे पहले जो वेद लिखा गया वो था ringved, और इस वेद में कुल जो मंडल हैं वो हैं दस। दस मंडल, मंडल का यहाँ पर मतलब यह है अध्याय यानी कि चैप्टर। कितने हैं? कुल दस हैं। और इसमें जो श्लोक हैं वो हैं एक हज़ार अट्ठाईस और लगभग ग्यारह हजार मंत्र इसमें लिखे हुए हैं, ठीक है। और ये जो ringved हैं इनमें जो श्लो मंत्र वगैरह लिखे गए हैं इनका उच्चारण जो है जब प्राचीन काल में ऋषि मुनि यज्ञ वगैरह करते थे तब इन इन मंत्रों का जो है उच्चारण किया करते थे, ठीक है। और इस वेद की कुल पांच शाखाएं भी हैं। ringved में ही हमें विश्व प्रसिद्ध गायत्री मंत्र का वर्णन मिलता है, ठीक है। गायत्री मंत्र, गंगा नदी, सिंधु नदी इत्यादि के बारे में जो है हमें ringved में ही जानकारी मिलती है। और इसके इसी वेद में जो है लगभग एक सौ पच्चीस औषधियों की जो है संख्या बताई गई है। और ये किन-किन जगह मिलेंगे वो भी बताया गया है। एक सौ सात जगह पर ये औषधियाँ जो हैं पाई जाती हैं, ठीक है। ये भी जो है इस ग्रंथ में बताया गया है। तो इस तरीके से ये है ringved की विशेषताएं। और जो, जो ऋषि इस वेद को पढ़ता था उसे कहा जाता था होत्री, ठीक है। अलग-अलग वेदों को जो है अलग-अलग ऋषियों ने पढ़ा था, तो इसलिए जो ringved को पढ़ता था उसे होत्री कहा जाता था। अब बात करते हैं shamved के बारे में। shamved जो है ये ऐसा वेद है जो कि जो कि संगीतमय वेद है, यानी कि इसके अंदर हमें संगीत का वर्णन देखने को मिलता है, ठीक है। shamved में जो है हमें संगीत का वर्णन देखने को मिलता है। इसमें जो मंत्र हैं वो पाँच पंद्रह पंद्रह सौ कहूँ या पंद्रह सौ उनचास मंत्र जो है इसमें है, एक हज़ार पाँच सौ उनचास मंत्र जो है इसमें हैं। और इसकी विशेषता यही है कि इसके अंदर जो है संगीत के बारे में लिखा हुआ, सारे गा मा पा दा नी, ये जो हम देखते हैं ये हमें यहीं से ही देखने को मिलता है। और जो ऋषि shamved को पढ़ता था, जो उसका अध्ययन करता था, जो ऋषि इसको पढ़ता था उसे कहा जाता था उदगर्त, ठीक है ना, या उदगाता, उस ऋषि को कहा जाता था जो उसकी इसको पढ़ता था। ठीक है, अब बात करते हैं आयुर्वेद की, सॉरी यजुर्वेद की। यजुर्वेद के बारे में अगर मैं बताऊं, इसमें मुख्यतः कर्मकांड का वर्णन देखने को हमें मिलता है। ठीक है, और ये एक ऐसा वेद है जो गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया है। ठीक है, गद्य और पद्य दोनों में लिखा गया है। ठीक है, और अगर हम बात करें, देखिए यहाँ भी आप देख सकते हैं कि इस वेद को दो, दो शाखाएं, एक है शुक्ल और एक है कृष्ण पक्ष। इसमें अध्याय में जो है 1975 मंत्र हैं इसमें। ठीक है, और अलग-अलग किताबों में आपको अलग-अलग मिलेंगे, कहीं पर आपको 990 भी देखने को मिलता है। ठीक है, तो मंत्रों की संख्या अलग-अलग किताबों में अलग-अलग बताई गई है। और जो ऋषि यजुर्वेद का अध्ययन करता था या यजुर्वेद को जो पढ़ता था उसे कहा जाता था अध्र, अध्र वायु। ठीक है, अध्र वायु कहा जाता था। ठीक है, तो अब चलते हैं आगे। अब बात करते हैं ringved की। ringved के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ringved जो है सबसे आधुनिक वेद माना जाता है, क्योंकि इसकी रचना जो है सबसे लास्ट में की गई थी, सबसे अंत में की गई थी। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जो है माना जाता है ये वेद। क्यों माना जाता है? क्योंकि इस वेद के अंदर बहुत सी ऐसी बातें, बहुत सी ऐसे सुझाव दिए गए हैं जो आज भी, आज के समय में भी जो है मान्य रखते हैं। arthharved में जो है विज्ञान, तकनीक जैसे जो ज्ञान है उसका समावेश हमें देखने को मिलता है। जैसे कि मनोविज्ञान हमें इसमें मिलता है, अर्थशास्त्र का वर्णन भी इसमें मिलता है, समाजशास्त्र का वर्णन मिलता है, राजनीति, कृषि, ठीक है, आयुर्वेद, सृष्टि विज्ञान, गणित, ज्योतिष, भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र, सैन्य विज्ञान आदि। कहा जाता है इसमें जादू, टोने, टोटके इत्यादि के बारे में भी जो है विस्तार से बताया गया है। और इसे आधुनिक वेद भी कहा जाता है क्योंकि इसकी रचना सबसे अंत में की गई थी। अगर बात करें इसके अध्यायों की तो इसमें कुल अध्याय जो हैं वो है 20 और इसमें मंत्रों की जो संख्या है वो है 5687। ठीक है, आपको ये मंत्रों की संख्या अलग-अलग मिल सकती है क्योंकि अलग-अलग किताबों में जो है इसको अलग-अलग रूप में अलग-अलग तरीके से बताया गया है। और जो ऋषि arthharved, arthharved को, को पढ़ता था उसको क्या कहा जाता था?
उसको कहा जाता था गोपथ। ठीक है, गोपथ कहा जाता था। तो इस तरीके से ये थे चार वेद और चारों की थोड़ी-थोड़ी विशेषताएं। हालांकि अगर बताया जाए तो हर एक वेद पर दो-दो घंटे की वीडियोस जो हैं बनाई जाती हैं या बन सकती हैं, लेकिन मैंने आपको जो है एक छोटा सा ओवरव्यू दिया है सभी वेदों के बारे में। तो ringved के बारे में बता दूं, ये सबसे, आ, ये वैदिक काल के ऋग वैदिक काल में लिखा गया, ठीक है। और ये तीन वेद जो हैं ये उत्तर वैदिक काल में लिखे गए हैं। अगर आप हिस्ट्री में वैदिक काल आपने पढ़ा होगा तो आप इस बारे में जानते होंगे, ठीक है। चलिए आपके लिए एक क्वेश्चन मैं देके जाता हूं, आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि जिस गायत्री मंत्र की मैं बात कर रहा था वो गायत्री मंत्र ringved के कौन से मंडल में है। ये आपके लिए सवाल है, ये आप मुझे कमेंट में बताएंगे। और, और अगर आपने पढ़ा है इस बारे में तो आप ये भी बताएंगे कि इस वेद में यानी ringved में गंगा नदी का जो वर्णन है वो कितनी बार है, गंगा नदी शब्द का वर्णन जो है वो कितनी बार है, ये आप मुझे कमेंट में बताएंगे। सो आज की वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें ताकि ऐसी वीडियोस जो है आपको मिलते रहें। अच्छा, कई लोग, अ, महाभारत वाली जो मैंने वीडियो बनाई थी उसमें पूछ रहे थे कि उपनिषद कितने हैं, तो उपनिषद के बारे में बता दूं, उपनिषद की संख्या है कुल 108, ठीक है, 108 उपनिषद हैं कुल, ठीक है। तो ये भी आपको जो है याद रखना है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और जो है कई बार इसमें नॉर्मली भी पूछ ले जाते हैं। तो मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.